समीकरण के हल उदाहरण। आज हम देखेंगे समीकरण के हल से संबंधित उदाहरण, यानी examples related to solution of an equation. Wasim के पास 80 रुपए हैं। उसने कुल राशि में से आधे रुपयों का खाने का सामान खरीदा, एक्स रुपयों की किताबें खरीदी और उसके पास एक्स के तीन गुना पैसे बच गए। क्या आप पता लगा सकते हैं कि वसीम ने कितने की किताबें खरीदी और अंत में उसके पास कुल कितने रुपये बचे? इस परिस्थिति को बीजीय रूप में दर्शाएं तो वसीम के पास कुल राशि बराबर खाने के सामान की राशि जमा किताब की राशि जमा बची हुई राशि। तो हमारा समीकरण होगा, यहाँ पर x और 3x समान पद हैं। X जमा 3x होता है 4x। अब हमारा समीकरण होगा 80 बराबर 80 बटा दो जमा 4x। 80 का आधा 40 होता है। हमें समीकरण मिलेगा जहां LHS है 80 और RHS है 40 जमा 4x। इस समीकरण में हमारा चर RHS में है। अब हमें RHS में बस x का पद चाहिए, यानी हमें 40 को RHS से घटाना होगा। इसे करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है दोनों तरफ से 40 को घटाना, जिससे हमें समीकरण मिलेगा 40 बराबर 4x। दोनों पक्षों को 4 से भाग करने पर हमें मिलेगा 10 बराबर x। बच्चों, क्या आप इसे किसी दूसरे तरीके से हल कर सकते थे? समीकरणों को हल करने का दूसरा तरीका होता है पदों को स्थानापन्न या ट्रांसपोज करना, यानी एक पद को LHS से RHS या RHS से LHS में ले जाना। लेकिन यह करते वक्त उस समीकरण में दी गई संक्रियाएं विपरीत हो जाती हैं, यानी जमा हो जाएगा घटा, घटा हो जाएगा जमा, गुणा हो जाएगा भाग और भाग हो जाएगा गुणा। इस समीकरण में हम 40 को RHS से LHS में ले जाएंगे और चूंकि 40 RHS में जमा 40 था, वह LHS में जाकर घटा 40 हो जाएगा, जिससे हमें LHS में मिलेगा 80 घटा 40 और RHS में मिलेगा 4x। अब हमारा LHS है 40 और RHS है 4x।
अब हमें RHS में 4x की जगह बस x चाहिए। जैसा कि हम देख सकते हैं कि यहाँ RHS में 4x से गुना हो रहा है, तो हम 4 को LHS में ले जाएंगे और 40 को 4 से भाग करेंगे। अब हमें मिलेगा 10 बराबर x, क्योंकि समता का चिन्ह यह दर्शाता है कि LHS और RHS का मान बराबर है, इसीलिए हम 10 बराबर x को x बराबर 10 भी लिख सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि किताबों का मूल्य x है, यानी वसीम ने 10 रुपए की किताबें लीं और वसीम के पास x के 3 गुना पैसे बचे थे, यानी वसीम के पास बची हुई राशि बराबर 3x बराबर 3 गुना 10 बराबर 30। तो वसीम के पास आखिर में 30 रुपए बचे थे। क्या आप पता लगा सकते हैं कि यह उत्तर सही है या नहीं? इसकी जांच करने पर हमें मिलेगा, यानी हमारा उत्तर सही है। आज हमने देखा समीकरण के हल से संबंधित उदाहरण। अगली वीडियो में हम इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं पर नजर डालेंगे। धन्यवाद।